नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा। सुप्रीम कोर्ट में मोदी सरकार द्वारा मुख्य चुनाव आयुक्त समेत अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के लिए बनाए गए नए कानून को चुनौती दी गई। और सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ है ये द हिंदू के आर्टिकल में बहुत बारीकी से समझाया गया है। सुप्रीम कोर्ट में जजों की राय क्या थी और उनकी मानसिकता इस कानून को लेकर क्या है, वो दोनों इस खबर के जरिए स्पष्ट होने जा रही है। यहां पर जो सबसे बड़ी जानकारी आई है कि सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार के द्वारा लाए गए इस कानून पर रोक लगाने से इनकार किया है, लेकिन जो याचिकाएं पड़ी हैं, चाहे वो जया ठाकुर के तरफ से याचिका पड़ी हो या अलग-अलग याचिकाएं पड़ी हो, उसमें जो दलीलें दी गई हैं वो दलील कितना महत्वपूर्ण है, जज कन्विंस हो पाए क्या, ये सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है। सुप्रीम कोर्ट में निश्चित तौर पर जब कोई कानून को चुनौती पड़ती है तो सुप्रीम कोर्ट के लिए भी उस वक्त असहज कर देने वाली स्थिति होती है, क्योंकि कानून संसद के द्वारा बनाए जाते हैं और ऐसे में जब मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचता है तो उस पर विचार करना और सुनवाई करने के लिए हां कहना भी बहुत बड़ी बात होती है। यहां पर स्थिति यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने कानून पर रोक लगाने से तो मना किया है, लेकिन यहां सुनवाई के लिए याचिका मंजूर कर ली गई है। इस पर बहस होगी। हालांकि जो अभी तक का रिकॉर्ड है, ऐसे मामले सुनवाई के लिए जरूर एक्सेप्ट हो जाते हैं, लेकिन आगे चलकर सरकार के हक में फैसला आ जाता है, कई बार देखा गया है। फिर चाहे आर्टिकल 370 का ही मामला क्यों ना हो या फिर कई अन्य मामले ही क्यों ना हो। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर द हिंदू ने क्या जानकारी दी है। सीईसी ईसी की नियुक्ति, सुप्रीम कोर्ट का नए कानून पर रोक लगाने से इनकार, अप्रैल में सुनवाई के लिए नोटिस जारी किया गया है केंद्र सरकार को। और इसमें जो तर्क दिया गया है याचिकाकर्ता की तरफ से वो महत्वपूर्ण है। और इसमें जो जज सुनवाई कर रहे हैं, जिनका नाम जस्टिस संजीव खन्ना है, जस्टिस दीपांकर दत्ता है। जस्टिस संजीव खन्ना CJI dy चंद्रचूड़ के बाद अगले मुख्य न्यायाधीश हो सकते हैं। यहां पर लिखा गया है कि याचिकाकर्ताओं ने कहा था कि सीईसी और ईसी का चयन करने वाले पैनल से CJI को बाहर रखने वाला केंद्र का नया कानून शक्तियों के पृथक्करण की अवधारणा के खिलाफ है। और जो गौर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास बातें रखी गई हैं उसे देखिए बहुत अच्छे से द हिंदू ने लिखा है कि रिट याचिका में अदालत के विचार के लिए रखा गया महत्वपूर्ण कानूनी प्रश्न इस संवैधानिक जांच के इर्द गिर्द घूमता है कि क्या संसद या किसी विधानसभा के पास सुप्रीम कोर्ट द्वारा पहले दिए गए फैसले को रद्द करने या संशोधित करने के लिए राजपत्र अधिसूचना या अध्यादेश जारी करने का अधिकार है या नहीं, विशेष रूप से जब निर्णय संविधान पीठ से आता है, याचिका में प्रस्तुत किया गया है।
देखिए, यहां कहने का मतलब यह है कि अगर सुप्रीम कोर्ट के संविधान पीठ से कोई निर्णय आता है तो क्या उस संविधान पीठ के फैसले को सरकार तुरंत पलट सकती है या फिर इसे पलटा जा सकता है क्या, चाहे वो पार्लियामेंट की बात हो या असेंबली की बात हो। गौर करने वाली बात यह है कि हाल ही में अरविंद केजरीवाल का जो मामला था दिल्ली में राज्य सरकार की शक्तियों को लेकर, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने केजरीवाल साहब के यानी दिल्ली के मुख्यमंत्री चुनी हुई सरकार के हक में फैसला सुनाया था। पूरी शक्तियां उनके पास दी गई थी, कुछ को छोड़ करके। लेकिन ऐसे में वहां केंद्र सरकार ने अध्यादेश लाकर सब कुछ पलट दिया और उस वक्त भी मामला संविधान पीठ से गया था और अभी भी वो सुनवाई पे सुनवाई के ही विचाराधीन रह गया है। सुनवाई चल रही थी लेकिन अभी तक इस पर कोई ठोस निर्णय संविधान पीठ से फिर से नहीं आया है। तो गौर करना होगा कि कई ऐसे मुद्दे वहां सुप्रीम कोर्ट में हैं जिस पर एक ठोस निर्णय की जरूरत है। मामला तो अप्रैल के लिए चला गया, लेकिन गौर कीजिए यहां पर इस बात पर कि अभी तो सीईसी बदलेंगे नहीं, ये तो राजीव कुमार जो हैं वो 2024 का लोकसभा चुनाव करा देंगे। इसके बाद जो चुनाव होंगे, अगर वन नेशन वन इलेक्शन का प्लान ये अभी नहीं आता है तो इसके बाद जो चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति होगी वो मोदी सरकार के यस मैन की नियुक्ति हो सकती है, क्योंकि जो नए कानून है उसके तहत तो यही तय हुआ है कि पहले सर्च हंट किया जाएगा, उसके बाद कानून मंत्री उसमें से चुन करके बेस्ट नाम जो है उस कमेटी को भेजेंगे जिसमें प्रधानमंत्री होंगे, लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे और प्रधानमंत्री के पसंद का एक व्यक्ति जो नामित होगा वो कैबिनेट मंत्री होगा, वो कोई भी हो सकता है। वो तय करेंगे कि चुनाव आयुक्त कौन होगा। लेकिन इसमें बैलेंस तब था जब इसमें सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का नाम था, CJI साहब का नाम था। लेकिन CJI को बाहर का रास्ता सरकार ने अपने नए कानून के जरिए दिखा दिया और इसी को चुनौती दी गई, क्योंकि यह निर्णय भी सुप्रीम कोर्ट के संविधान पीठ से आया था। और अब जब चुनाव आयुक्त आएंगे 2024 लोकसभा चुनाव के बाद, तो जरा सोचिएगा कि वहां पर यस मैन वाले इलेक्शन कमिश्नर आपको दिखाई पड़ेंगे, तो चुनाव में निष्पक्षता की उम्मीद हो पाएगी या नहीं। और यह मामला लेकर जब सुप्रीम कोर्ट में जाया गया है तो वहां जज साहब की टिप्पणी क्या थी, जरा देखिए। यहां लिखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने 12 जनवरी को एक नए कानून पर रोक लगाने से इनकार कर दिया, जिसमें मुख्य चुनाव आयुक्त सीईसी और चुनाव आयुक्तों ईसी की नियुक्ति के लिए उच्चाधिकार प्राप्त चयन समिति के सदस्य के रूप में भारत के मुख्य न्यायाधीश को शामिल करने के शीर्ष अदालत के फैसले को खारिज कर दिया गया था।
यहां पर संजीव खन्ना ने पूछा कि हम किसी बनाए गए कानून को कैसे रोक सकते हैं, इसका जवाब हमें वकीलों से चाहिए। यहां पर लिखा गया है कि हम कानून पर कैसे टिके रह सकते हैं या फिर उस कानून पर कैसे रोक लगा सकते हैं, इसको लेकर जस्टिस संजीव खन्ना जो न्यायमूर्ति दीपांकर दत्ता के साथ मिलकर इस केस की सुनवाई कर रहे हैं, उसमें उन्होंने पूछ दिया जया ठाकुर से, जो याचिकाकर्ता भी हैं और कांग्रेस की नेता भी हैं। यहां लिखा गया है कि हालांकि पीठ ने भारत संघ को नोटिस जारी किया और मामले को अप्रैल में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया। याचिकाकर्ता के वरिष्ठ वकील विकास सिंह ने कहा, यह कानून शक्तियों के पृथक्करण की अवधारणा के खिलाफ है। और जो विकास सिंह ने दलीलें रखी हैं वो कई मायने में इंपॉर्टेंट भी है। और जब बात जया ठाकुर की हो रही है तो जया ठाकुर ने क्या दलील दी है, उनका कहना है कि सीईसी और अन्य चुनाव आयुक्त नियुक्ति सेवा की शर्तें और कार्यालय की अवधि अधिनियम 2023 ने भारत के मुख्य न्यायाधीश की जगह केंद्रीय कैबिनेट मंत्री को नियुक्त करके सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कमजोर कर दिया है। तर्क दिया, उनकी याचिका में तर्क यह दिया गया है कि CJI के बहिष्कार ने समिति को निष्प्रभावी कर दिया है। और फिर यहां पर यह होगा कि जो प्रधानमंत्री और उनके नामित व्यक्ति चाहेंगे उनका ही यहां पर सिक्का चलेगा और किसी का नहीं चलने जा रहा है। एक और याचिका सुप्रीम कोर्ट में इस संबंध में पड़ी। गोपाल सिंह ने यह याचिका लगाई है और उनके बिहाफ पर advocate on record Sanjeev Malhotra ने यह याचिका दायर की। उन्होंने जो दलील दी है, जरा देखिए कि नियुक्ति के लिए एक तटस्थ और स्वतंत्र चयन समिति का गठन करते हुए चयन की एक स्वतंत्र और पारदर्शी प्रणाली लागू करने की मांग है। लेकिन यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि याचिकाएं तो बहुत सारी पड़ गईं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऐसे मामले में अब बहुत ही सोच समझकर कदम उठा रहा है, फूंक फूंक कर कदम उठा रहा है। उन्हें लगता है कि जब यह मामला कानून के रूप में अब हमारे पास आया है तो इस पर रोक कैसे लगाएं, या तो केंद्र सरकार की शक्तियों में हस्तक्षेप जैसा होगा। लेकिन सबसे बड़ी समस्या यह है कि क्या यह कानून उचित है या नहीं उचित है। चेक एंड बैलेंस करना तो सुप्रीम कोर्ट का काम है। अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि इस कानून में वो खामियां हैं जिससे चुनाव आयोग की निष्पक्षता प्रभावित होती है, तो निश्चित तौर पर सुप्रीम कोर्ट को कोई ठोस कदम तो उठाना ही पड़ेगा। न्यायपालिका का काम ही यही है। ऐसे में कानून पर रोक लगाने से इनकार करना और फिर उस कानून के दरमियान ही अप्रैल से इसकी सुनवाई की शुरुआत करना भी एक लंबे टाइम फ्रेम को भी दिखाता है। लेकिन एक उम्मीद तो न्यायपालिका से होनी चाहिए कि फैसला क्या आएगा।
फैसला क्या वाकई में सरकार, केंद्र सरकार यानी मोदी सरकार के निर्णय को पलटेगा? क्या ऐसा हो सकता है कि अगली सरकार 2024 में प्रधानमंत्री मोदी की नहीं आए तो केंद्र सरकार जो नई वाली आए वो खुद ही इस कानून को रद्द करके इसमें संशोधन कर दे और फिर CJI की एंट्री करा दे? क्या नई सरकार इतना जिगरा दिखा पाएगी? क्योंकि अगर मोदी सरकार आएगी तो निश्चित तौर पर यह कानून बरकरार रहेगा और इलेक्शन कमिश्नर हो या मुख्य इलेक्शन कमिश्नर हो, उनकी नियुक्ति फिर उसमें आपको निष्पक्षता की कमी नजर आएगी। अब यहां सुप्रीम कोर्ट की भी अग्नि परीक्षा होगी कि उन्होंने सुनवाई के लिए मामले को स्वीकार तो कर लिया है, क्या वाकई में यह मामला वहां तक मंजिल तक पहुंच पाएगा जिसमें देश का हर नागरिक चाहता है कि कम से कम चुनाव आयोग निष्पक्ष हो, उसमें कोई यस मैन बहाल ना हो जाए जो सिर्फ सरकार के सुने, अपने विवेक का इस्तेमाल ना करे। यही सुप्रीम कोर्ट की वो टिप्पणी याद आती है कि चुनाव आयुक्त ऐसा होना चाहिए जो प्रधानमंत्री पर भी एक्शन लेने का मादा रखता हो, नहीं तो ये कंप्रोमाइज यस मैन टाइप के सिस्टम से देश बिल्कुल भी लोकतंत्र के तौर पर मजबूत नहीं होगा। यह ध्यान रखने वाली बात है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।